देखो, जो तुम लोगों ने डिस्टेंस फॉर्मूला वाला कंसेप्ट सीखा, उस डिस्टेंस वाले फॉर्मूला वाले कंसेप्ट से क्या-क्या चीज़ें अभी तक सीख चुके हो। किसी भी क्वाड्रिलेटरल का टाइप आइडेंटिफाई करना, ये आप सीख चुके हो कि वो पर्टिकुलर क्वाड्रिलेटरल स्क्वायर होगा, रोम्बस होगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। दूसरी चीज़ आप ये सीख चुके हो, किसी भी ट्रायंगल का टाइप आइडेंटिफाई करना, यानी कि वो पर्टिकुलर ट्रायंगल आप लोगों का इक्विलैटरल है, आइसोसेलेस है, स्कैलन है कि क्या। तीसरी चीज़, आप नॉर्मल अगर क्वेश्चन में डिस्टेंस कैलकुलेट करना हो दो पॉइंट्स के बीच में, वो आप फाइंड आउट करना सीख चुके हो। चौथी चीज़, अगर आपको मान लेते हैं ऐसे दो पॉइंट्स दिए हैं, एक का कोऑर्डिनेट दिया है थ्री कॉमा टू और दूसरे का कोऑर्डिनेट दिया है माइनस वन कॉमा के, के यानी कि कोई वेरिएबल अगर आपको दे दिया है और आपको बोल रहा है कि के की वैल्यू को फाइंड आउट करो, तो वो के की वैल्यू फाइंड आउट करना तुम ये सीख चुके हो। आज हम लोग इसी डिस्टेंस फॉर्मूले वाले कंसेप्ट में एक और पांचवी चीज़ सीखने जा रहे हैं और वो सीखने जा रहे हैं कोलिनियर पॉइंट्स का कंसेप्ट। ठीक है, कि अगर मान लेते हैं पॉइंट्स आपके कोलिनियर हैं या कोलिनियर नहीं है, तो आप वो कैसे आइडेंटिफाई करोगे। तो देखो, ये जो कोलिनियर वाला कंसेप्ट होता है ना, उसको दो तरीकों से सीखा जा सकता है। ठीक है, कोलिनियर वाले कंसेप्ट को दो तरीके से सीखा जा सकता है। जो पहला तरीका होता है, उस पहले तरीके को हम लोग कहते हैं डिस्टेंस फॉर्मूला। आप डिस्टेंस फॉर्मूला की मदद से इस पर्टिकुलर कंसेप्ट को सीख सकते हो, जो कि अभी सीखेंगे। और एक होता है एरिया ऑफ ट्रायंगल वाला कंसेप्ट, उस पर्टिकुलर फॉर्मूले के वाया भी आप इस टॉपिक को सीख सकते हो। अब इसमें जो ये एरिया ऑफ ट्रायंगल वाला कंसेप्ट है, ये कोविड के सिलेबस की वजह से, कोविड की वजह से सिलेबस में जो रिडक्शन किया गया वो अब हट चुका है तुम्हारे पास से। यानी कि अगर मान लेते हैं तुम कोविड वाले पीरियड में एग्जाम हॉल में बैठ रहे हो, तो तुम्हें सिर्फ कोलिनियर वाले कंसेप्ट को डिस्टेंस फॉर्मूला से ही काम करना है, कहीं पर भी एरिया ऑफ ट्रायंगल वाला लॉजिक नहीं लगाना है। तो मैं अभी फ़िलहाल इस टॉपिक से रिलेटेड दो इलस्ट्रेशंस तुमको करवा के दे रही हूँ। इसके बाद इसके जैसे क्वेश्चंस मैं दूंगी, तुम्हें एक एक करने होंगे और एक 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 चेक कराने होंगे। ठीक है, यही रहेगा इसमें, बराबर। चलो तो देखते हैं, आपको तीन पॉइंट्स दिए हैं, नाम दिया है ए, नाम दिया है बी, नाम दिया है सी।
और आपको पूछा जा रहा है क्या ये पॉइंट्स कोलिनियर होंगे कि कोलिनियर नहीं होंगे। तो देखो पॉइंट्स कोलिनियर होंगे कि पॉइंट्स कोलिनियर नहीं होंगे, इस पे हम लोग बाद में बातचीत करते हैं। द पहला पॉइंट ऑफ डिस्कशन, एक काम करो आप तीनों डिस्टेंसेस कैलकुलेट कर लो, यानी कि आप ए बी वाला डिस्टेंस कैलकुलेट कर सकते हो, आप बी सी वाला डिस्टेंस कैलकुलेट कर सकते हो, और साथ ही साथ में आप ए सी वाला डिस्टेंस कैलकुलेट कर सकते हो। टोटल तीन डिस्टेंसेस हैं जो तीन डिस्टेंसेस आप कैलकुलेट कर सकते हो, बराबर। आप वो तीनों डिस्टेंसेस को कैलकुलेट कर लो, ठीक है ना। आप वो तीनों डिस्टेंसेस कैलकुलेट कर लो फटाफट। तो इस हिसाब से जैसे मान लेते हैं पहले मुझे ए बी डिस्टेंस कैलकुलेट करना है, तो ए का कोऑर्डिनेट दिया है माइनस थ्री कॉमा टू, जो बी है उस बी का कोऑर्डिनेट दिया है वन कॉमा माइनस टू। अब तुम चाहो तो डायरेक्ट डिस्टेंस फॉर्मूला लगा सकते हो, अदरवाइज तुम्हें ऐसा लगता है कि नहीं नहीं मेरे से आगे हो सकता है किसी स्टेप में मैं गलत कर दूं, तो बेटर होगा कि आप X one Y one X two Y two ऐसे लिखकर आप आगे बढ़ो, ठीक है। तो इसके हिसाब से एक्स वन क्या हो जाएगा माइनस थ्री और वाई वन क्या हो जाएगा टू, एक्स टू कितना हो जाएगा that would be one और वाई टू कितना हो जाएगा that would be minus two. अब अगर कोई मुझसे डिस्टेंस निकालने को कहता है ए बी के बीच का, तो पहले तो अपने बड़ी ही सुंदर सुंदर हैंडराइटिंग में डिस्टेंस फॉर्मूले का फॉर्मूला पहले तुम लिख देना, जो कि तुमने इस तरीके से लिख दिया, और उसके बाद अब यहाँ पे वैल्यूज़ तुम पुट कर दो, ठीक है। तो चलो एक्स टू की वैल्यू कितनी दी हुई है वन, माइनस का साइन और फिर एक माइनस थ्री, फिर स्क्वायर प्लस वाई टू की वैल्यू कितनी दी है माइनस टू, वाई वन की वैल्यू माइनस में आ गया और ये स्क्वायर। अब देखो अगर किसी बच्चे का जो बेसिक मैथमेटिक्स होता है ना, थर्ड स्टैंडर्ड से सेवेंथ स्टैंडर्ड तक का है ना, सिक्स स्टैंडर्ड तक का, अगर वो बेसिक मैथमेटिक्स ठीक से बिल्डअप नहीं हुआ है और एट्थ में आते आते उसने अपनी पूरी लाइफ को कबाड़ा बना लिया है, तो न-, अच्छा और नाइन्थ और टेंथ में वो खुद को इम्प्रूव करना भी नहीं चाहता है, तो ऐसे लड़के या ऐसे लड़कियों का मैं बता दूं काम आगे किसी भी चैप्टर में अच्छा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि खुद को इम्प्रूव करने के लिए खुद भी कोई एफर्ट्स डालने पड़ते हैं, जो कि आप में से बहुत कम ही लोग डालते हैं। तो अगर मान के चलो किसी को अब ये ब्रैक ये one minus of minus three ये कैसे सॉल्व करते हैं, अब यही नहीं आता है, तो ऐसे लोगों को अपनी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है आगे बढ़ने के लिए। बट अगर वो भी नहीं करना चाहते हो तो फिर पढ़ाई लिखाई कैसे होगी। अच्छा, छोड़, जान दो, छोड़ो। क्या हो जाएगा वन, ये हो जाएगा प्लस थ्री और उसका स्क्वायर, ये हो जाएगा माइनस फोर और ये उसका स्क्वायर। वन प्लस थ्री होता है फोर और फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, और माइनस फोर का स्क्वायर भी कितना होता है सिक्सटीन ही होता है, ठीक है। तो ये वाली चीज़ कितनी आ जाएगी under root of thirty two आ जाएगी। तो यहाँ से ए बी की वैल्यू कितनी आ गई under root of thirty two.
ठीक है, यहाँ से ए बी की वैल्यू कितनी आ गई? Under root of thirty two. बस निकाल के रखो। अच्छा, बेटर होगा कि आप इसको सिंप्लीफाई कर लो। अगर सिंप्लीफाई कर लोगे तो हो सकता है आगे तुम लोगों को हेल्प मिल जाए। तो इस ए बी की वैल्यू आती है कितनी? फोर रूट टू। तो यहाँ से मैंने ये कैलकुलेशन किया और कैलकुलेशन करके मैंने ए बी की वैल्यू को कैलकुलेट करके निकाल लिया। ठीक है, ये आ गई मेरे पास ए बी की वैल्यू। अब ए बी की वैल्यू कैलकुलेट कर लेने के बाद जो बाकी के अदर डिस्टेंसेज हैं वो भी आपको कैलकुलेट करना है। ठीक है, जो अदर डिस्टेंसेज हैं वो भी आपको कैलकुलेट करने हैं। जैसे आपको क्या कैलकुलेट करना है कि आखिर बी सी कितना होगा। तो बी सी की कैलकुलेशन करने के लिए बी पॉइंट कितना है, सी पॉइंट कौन सा है, ये पता होना चाहिए। तो बी पॉइंट क्या है? वन कॉमा माइनस टू। ठीक है, तो यहाँ लिख दिया one comma minus two. C point की अगर बात करें तो वो है नाइन कॉमा माइनस टेन। एक बार मैं देख लेती हूँ कहीं गलत तो नहीं लिख दिया है, नहीं। अब इसमें तुम मुझको बताओ यहाँ पर एक्स वन कौन होगा? यहाँ पे एक्स वन होगा वन, वाई वन होगा माइनस टू, एक्स टू को ले लेती हूँ मैं नाइन और वाई टू को मैं ले लेती हूँ यहाँ पे माइनस टेन। अब अगर कोई तुमसे यहाँ पे ये पूछेगा कि बी सी का डिस्टेंस कैलकुलेट करना है तो आप फॉर्मूला लगा लो, क्या हो जाएगा? X two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। अब बस वैल्यू पुट करना है और जैसे डिस्टेंसेस निकालने सिखाएं उस तरीके से डिस्टेंसेस निकाल लेने हैं। ठीक है, तो एक्स टू कितना हो जाएगा? That would be nine minus x one कितना वन और ये उसका ऊपर का स्क्वायर प्लस वाई टू कितना हो जाएगा? माइनस टेन माइनस और वाई वन में खुद एक माइनस है, यानी कि इस तरीके से। ठीक है, तो नाइन माइनस वन ये कितना हो गया? Nine minus one will be eight और ये एट का स्क्वायर। अब जो सेकंड ब्रैकेट है, जिन लोगों की बेसिक मैथ्स ठीक नहीं है उनके लिए मैं इसको एक्सपैंड करके दिखा देती हूँ। जिन लोगों की बेसिक मैथमेटिक्स अच्छी है क्लास टू से क्लास सिक्स वाली, वो लोग अपना डायरेक्ट आगे बढ़ सकते हैं। तो देखो माइनस टेन तो वैसे का वैसे ही रहेगा, माइनस माइनस कितना हो जाएगा प्लस, तो यहाँ प्लस टू की साइन आ जाएगी और फिर ये ऊपर में स्क्वायर। एट का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटी फोर और बाजू में माइनस टू और प्लस टेन, ये कितना होगा? ये होगा माइनस एट और माइनस एट का स्क्वायर ये कितना होता है? ये होता है सिक्सटी फोर। अंडर रूट में ये वैल्यू कितनी आई? वन ट्वेंटी एट। ठीक है, अंडर रूट में ये वैल्यू कितनी आई? वन ट्वेंटी एट। इसको अगर आप प्राइम फैक्टराइज के थ्रू सिंप्लीफाई करें तो ये वैल्यू आएगी एट रूट टू, जो कि आपने सीखा होगा नाइन्थ क्लास में ऐसा करना। ठीक है, तो ये आ गई मेरे पास कौन सी वाली वैल्यू बी सी। अगर किसी को ये नहीं समझा है कि मैडम आपने उसको एट रूट टू कैसे लिखा, तो क्वेश्चन करो, मैं बता दूंगी कि मैंने उसको एट रूट टू कैसे लिखा है। ठीक है, बट उसमें पूछना तुमको पड़ेगा, क्योंकि मेरे पास कोई दिव्य दृष्टि तो है नहीं जिस दिव्य दृष्टि के वाया मैं ये चीज़ तुमको बता सकूं कि अच्छा देख तेरे को ये वाला सवाल बना, ओ तेरे को ये वाला सवाल नहीं बना। उसमें पूछना तो आपको ही पड़ेगा ना। खैर, अभी नेक्स्ट डिस्टेंस कैलकुलेट करना है ए सी।
तो वहाँ पे जो हमारे पास ए पॉइंट है, उस ए पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स और सी पॉइंट इसके कोऑर्डिनेट्स आपको पता होने चाहिए। सी के कोऑर्डिनेट्स मुझे याद थे, मैंने लिख दिए। ए के कोऑर्डिनेट मैं देख लेती हूँ, माइनस थ्री कॉमा टू, ये भी आप कैलकुलेट कर लीजिए, है ना। ओके, तो अब यहाँ पर मुझे जो चीज़ कैलकुलेट करनी है वो कैलकुलेट करना है ए सी, ठीक है। मुझे क्या कैलकुलेट करना है, ए सी, यानी कि ए और सी के बीच का डिस्टेंस। तो अगेन मेरी वही कहानी, सबसे पहले वहाँ नीचे लिखा करो x one equal to minus three, y one is equals to two, x two equal to minus nine, y two is equals to ten. फिर आप ए सी के बीच का, मतलब ए सी वाला डिस्टेंस आप वहाँ जाके फिर कैलकुलेट करके आ जाइए। तो ए सी कितना हो जाएगा, याद रखो x two minus x one का होल स्क्वायर, डिस्टेंस फॉर्मूला लगा रहे हैं ना, तो एक्स टू ये रहा, एक minute, x two minus x one और फिर उसके ऊपर ये होल स्क्वायर प्लस फिर क्या आएगा y two minus y one और उसके ऊपर ये होल स्क्वायर। अब नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगी, एक्स टू की जगह वैल्यू पुट कर दो, एक्स टू कितना है माइनस नाइन, एक्स वन कितना है minus of minus three, y two कितना है टेन, वाई वन कितना है ये। आप फटाफट फटाफट उनको लिख दो कितना कितना आता है। तो ये पहली क्वांटिटी आएगी माइनस सिक्स का स्क्वायर, दूसरी क्वांटिटी आएगी एट का स्क्वायर। क्या ये बात दिमाग में जा रही है? ठीक है, दूसरी क्वांटिटी क्या आ जाएगी एट का स्क्वायर, माइनस सिक्स का square that would be thirty six, eight का square will be sixty four. So under root में जो नंबर आया that is आप लोगों का हंड्रेड, वो नंबर जो आपको मिला वो है हंड्रेड। तो यहाँ से ए सी की value under root of hundred यानी कि कितनी आ गई है, टेन बेसिकली आ गई है। ठीक है, ये आपके पास आ गई टेन। ये इसको मैं दे देती हूँ मेरा इक्वेशन नंबर बोलो कितनी, तीन हो गई। मेरे को तीनों डिस्टेंसेस निकालने थे, क्या मैंने वो तीनों डिस्टेंसेस निकाल लिए? हाँ, मेरे को तीनों डिस्टेंसेस निकालने थे और हमने वो तीनों डिस्टेंसेस कैलकुलेट भी कर लिए। अब इन तीनों डिस्टेंसेस का मैं करूँगी क्या, इन तीनों डिस्टेंसेस में आपको जो छोटे डिस्टेंसेस दिख रहे हैं, छोटे डिस्टेंसेस, उनको ऐड करना है, बड़े को कुछ नहीं करना है, ध्यान रखना। जो छोटे दिख रहे हैं है ना, जो दो छोटे डिस्टेंसेस दिख रहे हैं उनको ऐड करना। अब देखो टोटल मेरे पास तीन डिस्टेंस है, एक है फोर रूट टू, एक है एट रूट टू और एक है टेन। इन तीनों में से आप सबसे बड़ा किसको कहोगे? अब कई लोगों को तो वैसे ही समझ में आ गया होगा, बट माइट भी कुछ ऐसे भी लोग हो सकते हैं जिनको ये चीज़ नहीं समझ में आई हो कि उनमें से छोटा डिस्टेंस कौन है और बड़ा डिस्टेंस कौन है। उन लोगों के लिए एक सजेशन है, वो लोग रूट टू की जो वैल्यू है ना उसको पुट कर दें।
और मल्टीप्लाई करके देख लें कि छोटा कौन है, बड़ा कौन है, ठीक है? वैसे तो ये चीज़ आगे जाके ट्रिग्नोमेट्री में आपको ध्यान ही रखनी है कि जो रूट टू होता है, रूट टू को बेसिकली हम one point four one four कहते हैं और जो रूट थ्री होता है इसको one point seven three two कहते हैं, ठीक है? तो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके पास फोर रूट टू है तो फोर रूट टू यानी कि क्या, four into one point four one four, जो कि समथिंग फोर पॉइंट समथिंग ही आएगा। एग्जैक्ट आंसर निकालने की नीड नहीं है, इसका जो भी आंसर आएगा वो four point something five point something आएगा। वैसे ही एट रूट टू जो है उसमें जब आप रूट टू की वैल्यू डालेंगे, ठीक है, जब आप वहाँ पे रूट टू की वैल्यू डालेंगे तो वहाँ पर, वहाँ पर आप लोगों के पास बोलो क्या आ जाएगा, वहाँ पर आपका जो आंसर है वो एट पॉइंट या फिर नाइन पॉइंट समथिंग आएगा। और जो आपके पास तीसरा डिस्टेंस दिया है वो है टेन। तो अब आप खुद सोचिए कि तीनों में से सबसे बड़ा डिस्टेंस कौन है, टेन है। तो क्योंकि टेन आपका सबसे बड़ा डिस्टेंस है तो टेन को छोड़ दो, जो छोटे डिस्टेंसेस हैं उन छोटे डिस्टेंसेस को ऐड करो। तो छोटा डिस्टेंस कौन है, ए बी, और छोटा डिस्टेंस कौन है आप लोगों का, बी सी। तो छोटे डिस्टेंसेस को पकड़ लो, एक ए बी को पकड़ लिया, एक बी सी को पकड़ लिया। तो यहाँ पे लिखना equation number one plus equation number two, तो क्या आ जाएगा, A B plus B C. A B कितना है four root two, B C कितना है एट रूट टू। तो four root two plus eight root two will be what, twelve root two. अच्छा, अब जो इसको दे दो, इसको एक इक्वेशन नंबर दे दो, this is equation number four. अब मुझे एक बात बताओ, जो बड़ा डिस्टेंस है, जो बड़ा डिस्टेंस है, ठीक है, जो कि क्या है, बड़ा डिस्टेंस है, बड़ा डिस्टेंस, वो जो आप लोगों का बड़ा डिस्टेंस है, वो जो आप लोगों का बड़ा डिस्टेंस है, वो बड़ा डिस्टेंस यानी कि ए सी, वो कितना है, तो बड़ा डिस्टेंस यानी कि ए सी वो तो मेरा टेन है, और दो छोटे डिस्टेंसेस का एडिशन वो कितना है, वो ट्वेल्व रूट टू है। तो ऐसे में क्या मैं इक्वेशन नंबर फोर को और इक्वेशन नंबर फाइव को देखकर ये कह सकती हूँ कि दो छोटे डिस्टेंसेस का एडिशन आपके बड़े डिस्टेंस के इक्वल नहीं आया है? कह सकती हूँ ना कि दो छोटे डिस्टेंसेस का एडिशन बड़े डिस्टेंसेस के इक्वल नहीं आया है, ठीक है, दोनों बड़े डिस्टेंसेस के इक्वल नहीं आया है। तो ऐसे में जो पॉइंट्स हैं वो पॉइंट्स भी आप लोगों के, ठीक है, वो पॉइंट्स भी आप लोगों के क्या है बोलो, आप लोगों के कोलिनियर नहीं होंगे। So therefore point A dash B dash C Are not collinear, वो कोलिनियर नहीं है। अगर बड़े डिस्टेंस का एडिशन, ठीक सॉरी बड़ा डिस्टेंस, अगर दो छोटे डिस्टेंसेस का एडिशन, ठीक है, अगर दो छोटे डिस्टेंसेस का एडिशन बड़े डिस्टेंस के बराबर अगर नहीं आता है तो पॉइंट्स कोलिनियर नहीं होंगे। तो यहाँ पर डिस्टेंस फॉर्मूले के वाया अगर आपको कभी भी, ठीक है, कभी भी ऐसा लिख कर आए कि आपको पहचानना है करके कि पॉइंट कोलिनियर है कि नॉन कोलिनियर है, तो सारे डिस्टेंसेस आप कैलकुलेट कर लो और कैलकुलेट करने के बाद आप ये आइडेंटिफाई करो करके कि उनमें दो छोटे डिस्टेंसेस का एडिशन बड़े डिस्टेंस के बराबर आया है कि नहीं। ये तरीका हुआ। बट अब सवाल को रीड करो। सवाल में बोला था show that the points A minus three comma two, B one comma minus two and C nine comma minus ten are collinear. मतलब सवाल में ये बोला जा रहा है कि शो that करो, सवाल वाला आपसे बोल रहा है कि शो that करो, तो इसका मतलब चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है, चाहे कुछ भी हो जाए, आपका आंसर कोलिनियर आना चाहिए था, ठीक है, इसका मतलब आपका आंसर कोलिनियर आना चाहिए था। अगर शो that में ऐसा लिख के दिया है कि वो चीज़ कोलिनियर है तो इसका मतलब आपका आंसर कोलिनियर आना चाहिए था। बट मैडम आपका तो नॉन कोलिनियर आ रहा है, है ना, बट मैडम आपका तो नॉन कोलिनियर आ रहा है, फिर अब क्या करें, फिर अब क्या करें, ये तो गड़बड़ हो गई भाई, आपका तो मैडम नॉन कोलिनियर आ गया। तो एक बार चेक करो, पता चले मैंने ही शायद कोई मिस्टेक करके रखी हो, ढूंढो फटाफट उस मिस्टेक को। तो पहले वाले में तो खैर कोई मिस्टेक मुझको तो नहीं दिख रही। तो सिक्सटीन प्लस सिक्सटीन आ गया आपका थर्टी टू, और उसके बाद हम उसको लिख सकते हैं फोर रूट टू। फिर बी और सी के बीच का डिस्टेंस निकाला तो नाइन माइनस वन एट, ये भी करेक्ट है, और माइनस टेन और माइनस टू वो भी एट आएगा, तो सिक्सटी फोर जिसको मैं लिख सकती हूँ एट रूट टू। फिर ए सी के बीच का डिस्टेंस निकाला, यानी कि minus three comma minus nine जो कि छः होगा, छः का स्क्वायर थर्टी सिक्स, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, तो ये आ गया हंड्रेड। चलो मैंने तो देखो सारी चीज़ें सही निकाली, एक बार को मैं क्वेश्चन देख लेती हूँ, कहीं क्वेश्चन जो लिखे हैं कहीं उस क्वेश्चन में तो कोई गड़बड़ी नहीं है। एक मिनट, अरे मैंने माइनस नाइन कॉमा टेन लिख दिया, question was nine comma minus ten. एक मिनट एक मिनट, क्वेश्चन कितना था, नाइन कॉमा माइनस टेन, और मैंने क्वेश्चन को क्या लिख के सॉल्व कर दिया है, माइनस नाइन कॉमा टेन लिख के सॉल्व कर दिया है। यहाँ पे मेरी खैर एरर हो गई है, ठीक है, क्वेश्चन मैंने गलत उतार दिया, क्वेश्चन था नाइन कॉमा माइनस टेन। ठीक है, तो अपन एक काम करते हैं, शो that वाला वर्ड हटा लेते हैं, इसमें बस इतना लिख देते हैं आइडेंटिफाई, आइडेंटिफाई वेदर। ठीक है, आइडेंटिफाई करो वेदर आपके जो पॉइंट्स हैं वो कोलिनियर हैं कि नहीं है। डन। तो मैंने क्या आइडेंटिफाई किया कि मेरा पॉइंट कोलिनियर नहीं है। ठीक है, तो अगर लेकिन शो that लिख कर आ रहा है और आपका शो that अगर उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैच नहीं कर रहा है तो आप समझ जाना कि एरर हुई है। जैसे मैं समझ गई थी कि मेरे इसमें कहीं ना कहीं एरर हुई है। ठीक है, अगेन यहाँ पे आपको वेरीफाई करना है। वेरीफाई का मतलब ही होता है शो that जैसी चीज़ों को करना। चलो चेक करते हैं कि जो तीन पॉइंट्स दिए हैं ये तीन पॉइंट्स आपके कोलिनियर हैं कि नहीं है। सबसे पहले पी क्यू वाला डिस्टेंस आप कैलकुलेट करें। अब देखो एक क्वेश्चन मैं आपको ऑलरेडी पूरे प्रॉपर स्टेप्स के साथ लिखा कर दे चुकी हूँ कि अगर प्रॉपर स्टेप्स के साथ लिखना हो तो प्रॉपर स्टेप्स के साथ उस क्वेश्चन को कैसे लिखना है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में मैं अपना टाइम वेस्ट स्टेप्स लिखने में नहीं कर रही हूँ, बट it doesn't means कि जब तुम अटेम्प्ट करोगे तो बिना स्टेप के मुझे पकड़ा दोगे अपना अटेम्प्ट। आंसर या फिर मैं कहूँ तुम्हारा अटेम्प्ट प्रॉपर स्टेप्स में होना चाहिए। ये वाला क्वेश्चन मैं आपको बिना स्टेप्स के दे रही हूँ, ये वाला क्वेश्चन मैं आपको बिना स्टेप्स के दे रही हूँ। क्यों? क्योंकि पहला वाला मैं स्टेप्स के साथ दे चुकी हूँ। ठीक है, ताकि टाइम बचे, स्टेप्स लिखने में वेस्ट ना हो टाइम, बट तुमको पूरा स्टेप्स के साथ ही मुझे सॉल्व करके देना है। खैर, अगर पी क्यू के बीच का डिस्टेंस कैलकुलेट करना है तो बोलो क्या हो जाएगा, सिक्स माइनस थ्री का स्क्वायर और माइनस सिक्स और माइनस ऑफ माइनस सेवन का स्क्वायर। चलो सिक्स माइनस थ्री थ्री होता है, थ्री का स्क्वायर बोलो कितना होता है, नाइन। बाजू वाले ब्रैकेट में क्या हो जाएगा, बाजू वाले ब्रैकेट में कुछ इस तरीके का सीन होगा, तो यहाँ नाइन और यहाँ पे आएगा वन। ठीक है, अच्छा वन का स्क्वायर वन, तो पी क्यू की वैल्यू आ गई अंडर रूट ऑफ टेन। वैसे ही मुझे क्यू आर वाला डिस्टेंस कैलकुलेट करना है, तो क्यू आर वाला डिस्टेंस कितना होगा, थ्री माइनस थ्री वो तो हो जाएगा जीरो, प्लस उसके बाद क्या होगा, माइनस सेवन माइनस थ्री और उसका स्क्वायर, तो three minus three zero, zero का स्क्वायर जीरो, और माइनस सेवन माइनस थ्री होता है माइनस टेन, और माइनस टेन का स्क्वायर will be hundred. तो क्यू आर कितना आया, रूट हंड्रेड। अच्छा, वैसे तुम चाहो तो क्यू आर को टेन भी लिख सकते हो, square root of hundred is ten, but मैंने अभी फिलहाल नहीं लिखा। वैसे ही आपको पी आर कैलकुलेट करना है, बोलिए पी आर कितना होगा, P R will be six minus three, six minus three का square plus minus six minus three का स्क्वायर, तो सिक्स माइनस थ्री का स्क्वायर will be three का square nine, minus six minus three का स्क्वायर यानी कि माइनस नौ और माइनस नौ का स्क्वायर यानी कि एट्टी वन।
यानी कि ये आता है अंडर रूट ऑफ नाइन्टी। अब कॉमन सेंस के साथ अपने दिमाग का इस्तेमाल करें, इन तीनों में सबसे बड़ा कौन होगा? ऑब्वियस है कि अंडर रूट ऑफ हंड्रेड सबसे बड़ा होगा, है ना। तो इसको हम लिखेंगे क्यू आर, यानी कि सबसे बड़ी quantity equal to under root of hundred, give it equation number one. और जो दो छोटे छोटे लोग हैं, उन छोटे छोटे लोगों को आपको क्या करना है, ऐड करना है। अंडर रूट ऑफ टेन को ऐड करना है अंडर रूट ऑफ नाइन्टी से। अब यहाँ पे होती है स्टूडेंट से सबसे बड़ी मिस्टेक, जिसने नाइन्थ क्लास भूल गया है या जिसने नाइन्थ क्लास नहीं पढ़ी है, वो बड़े मजे से इनको ऐड कर लिखते लिखते हो madam ten plus ninety hundred, और फिर पता है क्या लिखते हैं कि, अ, Q R equal to P Q, therefore points are क्या कहते हैं आपका कोलिनियर, ऐसा लिख देते हैं। ऐसा मत करना भाई साहब, आप ऐसे दो डिफरेंट अंडर रूट्स वालों को ऐड नहीं कर सकते हो, ठीक है। आप ऐसे दो डिफरेंट अंडर रूट्स वालों को ऐड नहीं कर सकते हो, प्लीज कीप इन माइंड, ठीक है। फिर अब क्या करें, छोड़ दे क्या इसको? छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, बस थोड़ी सी बस बुद्धि का प्रयोग करना। देखो कैसे, अंडर रूट ऑफ नाइन्टी को क्या लिखा जा सकता है, इसे लिखा जा सकता है nine into ten. Ninth class की मैथमेटिक्स बता रही हूँ, ठीक है। और नाइन इंटू टेन के अंडर रूट को क्या लिखा जा सकता है, थ्री रूट टेन, है ना। नाइन बाहर आ गया तो उसका स्क्वायर रूट थ्री हो गया। इसके आगे कुछ नहीं है, इसका मतलब ये क्या है, इसका मतलब मैडम ये वन है। अब आप ऐड कर सकते हो, ये भी रूट टेन, ये भी रूट टेन, तो ऐसे में रूट टेन को एक ही बार लिखेंगे, उसको ट्वेंटी मत लिख देना। रूट्स कभी ऐड नहीं होते, रूट्स के सामने वाले नंबर्स ऐड होते हैं, और वो भी तब जब रूट्स की वैल्यू सेम हो तो। तो ये हो जाएगा फोर रूट टेन, यानी कि P Q plus P R, इसकी जो वैल्यू आई वो कितनी आई, फोर रूट टेन आई, है ना। ये कितनी आई, फोर रूट टेन आई। अब देखो थोड़ा सा, जैसा कि मैंने कहा आपको बेसिक मैथमेटिक्स छोटी बच्चों वाली क्लास का पता होना चाहिए, तो एक बेसिक मैथमेटिक्स ये भी है कि जैसे रूट टू की वैल्यू one point four one four होती है, रूट थ्री की value one point seven three two होती है, वैसे ही आपको रूट टेन की वैल्यू भले एग्जैक्ट याद हो ना हो, लेकिन इतना कॉमन सेंस होना चाहिए, कॉमन सेंस कि मैडम आप देखिए जरा, खुद सोचिए एक दफ़ा, अगर आप मुझको अंडर रूट ऑफ नाइन लिख कर देती तो अंडर रूट ऑफ नाइन की वैल्यू होती थ्री, इतना तो एग्री करते हो। अगर आप हमें अंडर रूट ऑफ सिक्सटीन लिख कर देती तो उसकी वैल्यू होती फोर। अब आपने हमको लिख कर दिया है अंडर रूट ऑफ टेन, जो नाइन से बड़ा है लेकिन सिक्सटीन से छोटा है। तो इस अंडर रूट ऑफ टेन की मैं एग्जैक्ट वैल्यू तो नहीं बता सकता आपको, लेकिन इसके अंडर रूट ऑफ टेन का जो भी आंसर होगा वो बिटवीन थ्री एंड फोर होगा। बल्कि इतना भी तुम कह सकते हो कि मैडम इसका answer three point one something होगा क्योंकि जस्ट नाइन के बाजू का नंबर है। बल्कि मैं तुम्हें बता दूं इसकी एग्जैक्ट वैल्यू होती है थ्री पॉइंट वन सिक्स। कैसा है, पेपर में आपको हर अंडर रूट की वैल्यू याद नहीं होगी और ना ही आप लॉन्ग डिवीजन मेथड से निकालते बैठोगे, तो वहाँ कॉमन सेंस का इस्तेमाल करना कि इसकी वैल्यू किस नंबर के बीच में रेंज करती है। तो जैसे हमने यहाँ पे क्या किया कि इसका जो भी आंसर है वो थ्री से बड़ा होगा और फोर से छोटा होगा, इतना तो एग्री करते हो तुम। मैंने अभी तुम्हें बता दिया इसकी एग्जैक्ट वैल्यू थ्री पॉइंट वन है। हो सकता है कभी एग्जाम के वक्त कल्याणी ये अज्यूम कर ले कि इसकी वैल्यू थ्री पॉइंट थ्री है, वो ऐसा अज्यूम कर ले क्योंकि उस लड़की को एग्जैक्ट वैल्यू नहीं पता, वो अज्यूम कर ले। और अज्यूम कर लेने के बाद कल्याणी क्या करती है, यहाँ पे फोर रूट टेन की वैल्यू को रफ में जाती है, थ्री पॉइंट थ्री के अकॉर्डिंग सॉल्व करती है और वो ये देखती है इसका आंसर आ रहा है समथिंग थर्टीन पॉइंट टू के आसपास, थर्टीन पॉइंट टू के आसपास। इसका आंसर कितना आ रहा है, थर्टीन पॉइंट टू के आसपास आ रहा है इसका आंसर। कितना आ रहा है, थर्टीन पॉइंट टू के आसपास आ रहा है इसका आंसर। और अगर मेरे अकॉर्डिंग एग्जैक्ट वैल्यू लेकर तुम सॉल्व करते हो, थ्री पॉइंट वन सिक्स वाली वैल्यू लेकर सॉल्व करते हो, तो इसका आंसर आता है ट्वेल्व पॉइंट सिक्स फोर के पास। तो वो लड़की पता है क्या बोलती है, ओ मैडम अगर आप मान के चलते हैं कि इसकी वैल्यू थ्री से फोर के बीच में है, आप थ्री से फोर के बीच का कोई भी नंबर ले लो, P Q plus P R की वैल्यू क्या आएगी, ट्वेल्व पॉइंट समथिंग आएगी, थर्टीन पॉइंट समथिंग आएगी। और जो पी क्यू आपको दिया हुआ है, सॉरी जो आपको सबसे बड़ा डिस्टेंस दिया है वो आपको अंडर रूट ऑफ हंड्रेड यानी कि टेन दिया हुआ है। तो ऑब्वियस है कि ये टेन और यहाँ पे इन दोनों का एडिशन आपस में इक्वल नहीं है। तो अगर एडिशन इक्वल नहीं है, बड़ा वाला distance is not equal to दो छोटा छोटा वाला डिस्टेंस, इसका मतलब पॉइंट्स भी क्या नहीं है, कोलिनियर नहीं है। ठीक है, ये हो गई बातचीत हम लोगों की समाप्त। तो अगर अंडर रूट वाले सवाल में कभी फंस जाओ तो इस तरीके से बुद्धि का इस्तेमाल करके आगे बढ़ना। ठीक है, चलो फिलहाल इस चीज़ को हम लोग यहाँ पे ऑफ करते हैं। अभी इसके आगे की क्लास में तुम लोग इससे रिलेटेड पहले क्वेश्चंस बनाकर दिखाओगे, फिर हम लोग आगे बातचीत करेंगे और। ठीक है।